नमस्कार दोस्तों, आज फिर एक नए जजमेंट पे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। ये डिस्कशन जिला एवं सत्र न्यायाधीश द्वारा दिया गया है। इसमें एक खासियत है कि सारे एक्यूज छूट गए, जिसे जनरल वे में कहते हैं कि मुकदमा छूट जाना, यानी कन्विक्शन नहीं हो पाया। तो आप सभी लोग इस जजमेंट को ध्यान से देखें, बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट है इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि कैसे मुकदमों को छुड़ाया जाता है, यानी कन्विक्शन से एक्यूज्ड को बचाया जाता है। आप अगला 40 मिनट मेरे साथ इसको सुनिए और इसमें कोशिश करता हूँ कि पॉइंट वाइज सब कुछ बता दूँ। कहानी मुझे पता है, पर मैं चाहता हूँ कि जो ये जजमेंट 25 पेज का है इसके माध्यम से चला जाए, ताकि समझने में आसानी होगी उन सभी लोगों को जो पहली बार पढ़ और सुन रहे होंगे। ये वीडियो जो प्रैक्टिशनर advocate हैं, जिनकी शुरुआती दौर है, उनके लिए भी है, और जो स्टूडेंट हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन्हें यदि रुचि है प्रैक्टिकल एस्पेक्ट में, उनके लिए भी है। मित्रों, इसमें हाईलाइट करने का ऑप्शन नहीं आता है, जिसकी वजह से मैं परेशान रहता हूँ। अब समय गवाए बिना केस के तथ्यों को पढ़ते हैं। देखिए, अभियोजन पक्ष कथन संक्षेप में इस प्रकार है कि वादनी मुकदमा बिमला तिवारी है, ठीक है। लंका थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई कि वादनी बिमला तिवारी सो एंड सो स्वर्गीय डॉक्टर तिवारी की विधवा है। अब ये बताया जा रहा है जो मृतक हैं रामनाथ तिवारी, उनके बारे में। इसको पढ़ें, ये बहुत बड़ा है, लेंदी है, लेकिन बहुत चीज़ इसी में का आगे काम आएगा, इसलिए इसे ध्यान से पढ़ना जरूरी है। इसमें क्या स्किप करना है मैं बताऊंगा, लेकिन कुछ चीज़ें इसमें पढ़नी होगी, उसको स्किप करेंगे तो फिर पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं आएगा। स्वर्गीय रामनाथ तिवारी बड़े हंसमुख मिलनसार थे, शांति प्रिय स्वभाव के व्यक्ति थे। श्री सुदामा पांडे ये एक्यूज्ड हैं, जिनके ट्रायल के दौरान मृत्यु हो गया था। आजकल यहाँ बचपन के मित्र थे तिवारी और ये मिस्टर सुदामा, दोनों लोग बचपन के मित्र थे, दोनों लोग मर गए हैं अब। इस परिचय का लाभ उठाकर इसके बाद से ये दोनों लोग डॉक्टर तिवारी की बेटे से ये सुदामा पांडे की बेटी की विवाह हो जाती है। इतना तक आइए आप। बेटे चले जाते हैं दिल्ली रहने के लिए, प्रेम पूर्वक रहते भी है। 2007 में बहू की विदाई कर देते हैं सुदामा पांडे के घर, मिस्टर तिवारी जो मर गए, डॉक्टर तिवारी जो हैं।
अब इसके बाद से देखिए, रितु अपने सारे जेवर, बहू है उनकी, जो कुछ संभव हुआ अपने साथ लेती गई, तब से आज तक उसने, उसे उन्होंने भेजा नहीं है। श्री सुदामा पांडे लड़की के पापा हैं, बार बार अकारण धमकाने लगे कि हमारे दामाद बेटी का हिस्सा अलग कर दीजिए। डॉक्टर साहब को धमका रहे हैं लोग, नहीं तो मैं दहेज उत्पीड़न में फंसा दूँगी, फंसा दूँगा। और उन्हें किया, उन्होंने किया, यानी फंसाए भी मुकदमों में। लगातार मुकदमे जो पूर्णतः मनगढ़ंत हैं उसके ऊपर लाते गए। जाँच हुई तो पुलिस ने दहेज उत्पीड़न, दहेज मांगने वाली धाराओं में मुक्त कर दिया। तत्पश्चात फर्जी डॉक्टरी जाँच कराकर वादिनी को लड़ने पर मजबूर कर दिए। बार बार कहते रहे कि जब तक दहेज उत्पीड़न वाली धारा नहीं लगवा दिए तो डॉक्टर तिवारी के परिवार को चैन से नहीं रहने देंगे। ये सब बातें लड़की के पापा लड़के के पापा से कह रहे हैं। किंतु ऐसा नहीं पाया। इसके बाद अदालत में चार सौ अंठानवे तीन बटे चार दोनों तरफ से बहस हुई। ये सब फैक्ट है, ये इम्पोर्टेंट है, लेकिन थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे। उसी दिन जो लोग नहीं उपस्थित थे उनका भी समन तामील प्राप्त कर लिया। उसी दिन डॉक्टर साहब की चिंताएँ इतनी बढ़ गई। ये डॉक्टर साहब जो हैं एक दिन कचहरी में आए थे, इनसे समन का तामील हो रहा है। इससे आगे आप लोग बढ़ेंगे। सीने में तेज दर्द होने लगा, वे बेहोश हो गए और बीएचयू में कार्डियोलॉजिस्ट के यहाँ भर्ती होना पड़ा। इन सब बातों से लड़के के पापा के सीने में दर्द हुआ, कार्डियोलॉजिस्ट बीएचयू में एडमिट हुए। 15 मार्च 2021 को उनका परिवार जेल जाएगा ऐसा धमकी मिला था उन्हें। इस बहुत भयाक्रांत थे, वे बहुत उदास रहने लगे। चौदह दो इक्कीस को दरवाजे पर बैठे थे और उनके सामने रोज की भांति कई आदमी बैठे थे। देखिए ये इम्पोर्टेंट है डिफेंस के लिए। डॉक्टर साहब मुकदमों के कारण अपनी बेचैनी को व्यक्त कर रहे थे। उसी बीच वो फूट फूट कर रोने लगे। सब लोग आश्चर्यचकित हो गए। अंतर्गत धारा इतना, रितु बनाम ऋतिकेश आदि मुकदमा, ठीक उसी घटना अगले दिन भी घटी। एक रितु बनाम ये निकेश, मतलब रितु लड़की थी और निकेश के बीच मुकदमा चल रहा था, इसी बीच से वो परेशान थे। अब देखिए इसके आगे से सारी चीज़ें महत्वपूर्ण हो जाएँगी। संध्या यानी पंद्रह दो दो हज़ार इक्कीस को वादनी अपने एक पड़ोसन के घर गई थी। वादनी है यानी लड़की, लड़के की मम्मी, और जो व्यक्ति सुसाइड किया है उसकी पत्नी। संध्या आठ बजे के लगभग जब घर लौटी तो पता चला कि डॉक्टर साहब के यहाँ एक फ़ोन आया था, जिसकी बड़ी ज़ोर ज़ोर की आवाज़ फ़ोन पर सुदामा पांडे, भुवनेश्वर मिश्रा का नाम ले रहे थे। उधर से बच्चों और पूरे परिवार को मारने की आवाज़ आ रही थी। मोबाइल का स्पीकर ऑन था। वो फ़ोन दिन में लगभग दो बजे आया था। यह उसके पिताजी ने बताया, जिसमें, देखिए अब यह उसके पिताजी ने बताया। किसके पिताजी बता रहे हैं भाई? तो जो वादनी मुकदमा है, जो मृतक की पत्नी है, उनके पापा ने बताया। उनके पापा भी घर पे हैं, उन्होंने बताया है, जिसमें परिवार के सभी सदस्यों को भी गोली मारने की धमकी आ रही थी। रात नौ बजे तक डॉक्टर साहब घर नहीं लौटे, तब वादनी की चिंता बढ़ने लगी। उसने उन सभी स्थानों पर फ़ोन किया जहाँ जहाँ बैठते थे। कोई पता नहीं चला, जहाँ तक कि वादनी ने लंका थाने में भी उनके गुम होने का फ़ोन किया। अचानक किसी काम से घर के पीछे टीन सेट जिसमें भूसा आदि को रखा जाता है गाय के लिए, उसके अंदर वादनी गई तो जो दृश्य उसने देखा, देखकर बेहोश प्राय हो गई। इस प्रकार की घटना के विषय में सोचा भी नहीं जा सकता था। डॉक्टर साहब टीन के सपोर्ट रखे बांस बल्ली से गले में रस्सी का फंदा लटकाए हुए थे। वादनी दौड़कर चाकू से काटी। डॉक्टर साहब जमीन पर शांत पड़े थे। सौ को एक कहानी समझ लिए आप लोग, शॉर्ट में मैं समझा दे रहा हूँ, प्रयास करता हूँ जल्दी ही हो जाए, लेकिन ये टेक्निकल विषय है, इसको थोड़ा समय दे के आपको समझना ही चाहिए, क्योंकि ये मुकदमे देखिए 2011 से शुरू हुए हैं, डिसाइड 2024 में हुए हैं। इतने लंबे जर्नी को 10-5 मिनट में घबराहट में बताने से उतना अच्छा से बता नहीं पाया जाता है। देखिए, दो मित्र हैं, उन्होंने अपने बेटे बेटियों की विवाह कर दिया। मित्रों में कुछ दिक्कतें आई तो लड़की के पापा ने धमकी दे दिया लड़के के पापा को। लड़की और लड़के मुकदमा लड़ने लगे आपस में। इन सब बातों से वो परेशान हो जाते हैं। लड़के के पापा परेशान होते हैं। उनको एक दिन फ़ोन आता है, कहा जाता है कि उस फ़ोन पे धमकी देने वाले लड़की के लोग, लड़की के पापा और उनके लोग थे। इस तरह से एक दिन जो डॉक्टर साहब थे, यानी लड़के के पापा थे, वो सुसाइड कर लेते हैं फ़ोन पे जो धमकी मिली थी उसके बाद से। तीन चार पॉइंट आपके दिमाग में क्लियर हो गया, इसी पे पूरा केस बेस्ड है। अब आप देखिए कि वादनी कह रही है कि हमने उनको फंदे से लटका हुआ पाया था। एक प्रश्न यहाँ हो गया कि फंदे से लटका, चाकू से काटी उतारी, जो भी हुआ। फंदे से कोई लटका तो पोस्टमार्टम होना चाहिए था, पंचायतनामा होना चाहिए था, कायदे से जो नियम है वही ग्राउंड आगे जाकर के एक्यूजडों को एक्विटल दिला देगा। आप इतना तक देख लिए, इसके बाद केस में हम लोग आगे बढ़ते हैं। मेन फैक्ट आप यही समझ लीजिए। रात भर रोती रही, विक्षिप्त हो गई थी। दूसरे दिन मोहल्ले के लोग ने सारी तैयारी कर कर उनका दाह संस्कार किया, जो भी करना था किया। उक्त केस के विवेचना देखिए, तो उसे वह नोट जिसे उसके स्वर्गीय ने आत्महत्या लिखा था प्राप्त हुई। अब चौथे पॉइंट पे आइए। आज से चार दिन पहले जब वादनी टीन सेट वाले कमरे की सफाई कर रही थी, टीन सेट जहां वो सुसाइड किए थे, आज से चार दिन, मतलब जिस दिन ये थाने पे रिपोर्ट मिला है या जिस दिन मिला है उस दिन से चार दिन पहले और उनके मृत्यु के तीन महीना बाद, तीन या चार महीना बाद एक सुसाइड नोट उस कमरे से मिलती है। आत्महत्या करने से पूर्व लिखा था, प्राप्त हुई, जो इस दस्तखत के साथ संलग्न है। वादनी विमला तिवारी के प्रार्थना पत्र पर पारित आदेश के अनुपालन में अभियुक्त सुदामा पांडे भुवनेश्वर मुकदमा दर्ज हो गया। वादनी ने एक सुसाइड नोट पाया और उस सुसाइड नोट में इन अभियुक्तों का नाम लिखा था, इसी पे मुकदमा दर्ज होता है। और कितना वीक केस बन जाता है जिसमें एक्विटल हो जाता है। और कोई संदेह नहीं है कि डिफेंस के अधिवक्ता ने बहुत मेहनत इस पे किया था, प्रोसिक्यूशन के पास ज़्यादा कुछ था भी नहीं इसमें। तो फिर आगे देखिए, केस की विवेचना करते हैं विवेचक। विवेचना में जो जो बातें आती है वो लेते हैं, मेन पॉइंट पे ही हम चलेंगे। इसमें दो ही गवाह हैं, एक तो गवाह हैं उनकी पत्नी, मृतक की पत्नी, और दूसरे मृतक के पत्नी के पिता। तो इन दोनों लोगों ने, तो मृतक की पत्नी जो है पी डब्ल्यू वन, अपने मुख्य सारी बातें बताई कि क्या हुआ, कैसे हुआ, सब कुछ हुआ था। और इनको एक बात ध्यान आप दे के चलेंगे कि जब ये आई दूसरे के घर में गई थी तो इन्हें पता चला, इनके पिता से पता चला कि कोई फ़ोन पे डॉक्टर साहब को धमकी दिया है। तो ये कौन सा साक्ष्य हो गया? सुना सुनाया साक्ष्य हो गया। जो आगे आएगा मैं अभी यहीं से बताते चल रहा हूँ। सुना सुनाया साक्ष्य हो गया। और ये लोग कहाँ लेके गए थे? तो बीएचयू अस्पताल में कार्डियोलॉजिस्ट विभाग में भर्ती कराए थे। अब बताइए, कार्डियोलॉजिस्ट विभाग, फांसी का फंदा। इसके बाद से आगे क्या होता है कि जब इन लोगों ने चलते गए, पी डब्ल्यू टू ये है चौ ब्रिज बिहारी चौबे, इन्होंने जो डिफेंस ने क्रॉस एग्जामिनेशन किया है वही बहुत ही ज़बरदस्त है। इस पे तो ये लोग बता रहे हैं, ये इनका एग्जामिनेशन इन चीफ है।
एग्जामिनेशन इन चीफ है, जब इनका क्रॉस आएगा तब मैं वहाँ दिखाऊंगा। पी डब्ल्यू तीन ये पुलिस के जांच अधिकारी हैं। डी डब्ल्यू वन आते हैं श्याम बिहारी तिवारी, ये डिफेंस विटनेस हैं, वो सब कुछ बताते हैं। इन्होंने बताया कि रामनाथ तिवारी हार्ट के मरीज थे, उनकी मृत्यु हार्ट अटैक से हुई है। आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इनकी मृत्यु हार्ट अटैक से हुई है, ठीक है। अब यहीं पे ये फंस गया, पूरा प्रोसिक्यूशन यहीं पे फंस गया। ये जो डॉक्टर साहब थे यदि सुसाइड किए थे तो हार्ट के मरीज भी थे, हार्ट अटैक भी था। और मैं इस जजमेंट का भाग नहीं है, एक अनुमान व्यक्त कर रहा हूँ कि ये इंश्योरेंस भी अपना कराए होंगे। उस इंश्योरेंस का पैसा और अन्य चीज़ों का लाभ लेने के लिए इनके परिवारजन यदि सुसाइड दिखाते तो शायद वो पैसा नहीं मिल पाता, इसलिए उसे हार्ट अटैक दिखा करके हर जगह से प्रमाण पत्र प्राप्त करते हैं और वही चीज़, वही सारा डॉक्यूमेंट डिफेंस के हाथ लग गया। आप यही से पूरा टर्निंग पॉइंट आप देखेंगे, जिसके मरने के बाद उनके लड़के नीलेश ने, देखिए यहाँ से मैं पढ़ रहा हूँ, काशी विद्यापीठ ब्लॉक पर मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए प्रार्थना पत्र दिया था, जिसके साथ नसीरपुर में ग्राम प्रधान जूही राय का प्रमाण पत्र दिया था, पंचायत सदस्य श्याम भूषण शर्मा का प्रमाण पत्र दिया था, जिसमें उक्त ग्राम प्रधान पंचायत ने मृतक रामनाथ तिवारी की मृत्यु हार्ट अटैक की बीमारी के कारण होना प्रमाणित किया था। आप देखिए कहाँ से कैसे केस होता है। advocate इतना आसान नहीं है, मेहनत करते हैं। उनके बच्चों ने जहाँ जहाँ से प्रपत्र लिया और पिता का मृत्यु प्रमाण पत्र बनाया, जिसमें मृत्यु का कारण हार्ट अटैक लिख दिया, और सारा ये डॉक्यूमेंट का कॉपी डिफेंस को प्राप्त हो गया। अब प्रोसिक्यूशन के पास क्या बच रहा है? प्रोसिक्यूशन के पास बच रहा है मृत्यु के तीन मंथ बाद प्राप्त हुआ सुसाइड नोट, तीन महीने बाद प्राप्त हुआ सुसाइड नोट, और सुसाइड करने से पहले आया हुआ एक फ़ोन कॉल जो क्लियर नहीं कर पा रहा था कि कहाँ से आया, किस नंबर से आया, उसका सीडीआर क्या है, इसका कोई एविडेंस था नहीं। और जो व्यक्ति सुने थे, यानी मृत्यु जिनकी हुई उनके पत्नी के पापा, यानी उनके ससुर जो सुने थे, वो भी स्पष्ट नहीं सुने थे कि धमकी दे कौन रहा है। और वो ये बात वो बताए अपनी बेटी को, जो सुना सुनाया एविडेंस पे उनकी बेटी का एविडेंस खारिज हो गया। अब बच गई ये, तो ये स्पष्ट नहीं कर पाए। दूसरा जो मृत्यु प्रमाण सुसाइड नोट था चार पांच पन्ने का, उस सुसाइड नोट में क्या होता है कि दो ही गवाह हैं, तो एक गवाह से पूछा गया मृतका के पिता से पूछा गया, जो मृतक के ससुर हैं उनसे पूछा गया, तो उन्होंने हैंडराइटिंग पहचान देखा नहीं था कि कैसे लिखते हैं, वो पहचानने में क्रॉस एग्जामिन में उतना अच्छा जवाब नहीं दे पाए। उनकी पत्नी ने तो जवाब दिया, लेकिन वो सिंगल एविडेंस था और इस एविडेंस का जो मूल था सुसाइड नोट का, उसका प्रोसिक्यूशन को आईए को हस्तलेख विशेषज्ञ द्वारा वेरीफाई कराया जाना चाहिए था। लेकुना यहीं पे आया। इस लेकुना का पूरा लाभ डिफेंस ने ले लिया। और एक बड़ा लेकुना क्या आया कि जो मृतक हैं उनकी पत्नी नर्स हैं। अब ये नर्स जिस जिस दिन बताई है कि मैं टीन शेड की सफाई कर रही थी वहाँ पर मिला, उस दिन वो जहाँ नर्स थी वहाँ पे अटेंडेंस लगा दी थी, वहाँ से भी डिफेंस ने पूरा अटेंडेंस हिला दिया था। इवन जिस दिन इनकी मृत्यु हुई, दाह संस्कार हुआ, उस दिन भी वो वहाँ प्रेजेंट थी। इसलिए इनका होल कैरेक्टर या कंडक्ट कहिए, होल कंडक्ट संदिग्ध होने लगा और इनकी एविडेंशियरी वैल्यू लोअर होने लगी, लो के तरफ जाने लगी। और एक इनके पिता ही गवाह थे, दो ही गवाह थे, पिता उतना मजबूत गवाह बन नहीं पाए, पत्नी उनकी अपनी कंडक्ट से अपना स्टेटस खोने लगी और डिफेंस के पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट उन्होंने कलेक्ट कर लिया। यही मेन आधार हुआ जिसकी वजह से ये मुकदमा छूट गया। मेन मेन पे यही है, इसको मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, आप चाहें तो हमसे लेके इसकी कॉपी पढ़ें, खुद नोट बनाएं और अच्छा से आप समझेंगे। डी डब्ल्यू ये डिफेंस के, डी से मतलब डिफेंस के गवाह हैं उषा यादव। इन्होंने प्रपत्र मैंने मृतक तिवारी मृत प्रमाण पत्र हेतु जो खंड विकास अधिकारी के सत्यापित प्रतिलिपि फोटो की मूल से मिल, ये उस प्रमाण पत्र को की मृत प्रमाण पत्र को राकेश सिंह ने बयान किया कि विकास अधिकारी पंचायत, इन्होंने जन्म मृत्यु रजिस्टर देखा और इसने जो जिस आधार पे आप लिए थे उसी को बता दिया। इसको ये भी क्या करता। अब बहस सुनिए, जिला और शासकीय अधिवक्ता क्या कहेंगे। अब तो ये जो बातें हैं उन्हीं को कहेंगे कि भाई साबित हो रहा है सुसाइड नोट था, ये लोग मुकदमे में फंसाकर धमकी दे रहे थे, जिस धमकी के वजह से व्यक्ति ने सुसाइड कर लिया, इसलिए इसे सजा दी जाए। अब डिफेंस पे आइए। यहाँ शासकीय अधिवक्ता में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है क्योंकि ये मुकदमा छूट गया है। मुकदमा छूट गया है तो डिफेंस ने क्या अवलंबन लिया है वो महत्वपूर्ण हो जाएगा। कहाँ से शुरू हो रहा है बहस? बचाव पक्ष। बचाव पक्ष के अधिवक्ता ने दिया कि बिमला तिवारी ब्रिज तिवारी द्वारा घर के पीछे डॉक्टर तिवारी को रस्सी से लटके हुए पाया। अभियोजन कथन में यह तथ्य आया कि दूसरे दिन डॉक्टर रामनाथ तिवारी का पश्चात लगभग एक माह के बाद टीनसेट की सफाई से पी डब्ल्यू वन बिमला तिवारी ने एक महीने बाद वो प्राप्त की थी सुसाइड नोट। तहरीर दी अठारह तीन को। अब हुआ कि मुकदमा पंजीकृत हो गया, ठीक है। दूसरा पॉइंट इन्होंने दिया कि सुदामा पांडे बार बार धमकाते थे, हिस्सा अलग कर दो नहीं तो दहेज को तुम्हें फंसा देंगे। तो यह भी कथन किया गया कि मुकदमे की जानकारी होने पर डॉक्टर राम जी भयक्रांत थे को फोन पर सुदामा पांडे, भुवनेश्वर तिवारी, श्याम बिहारी तिवारी और शांति पांडे द्वारा उनके पूरे परिवार को मारने की धमकी दी गई। उक्त साक्षी द्वारा अपने साक्ष्य में यह बात स्वीकार की गई कि उपरोक्त फोन आने के समय वह घर पर नहीं थी। देखिए, उनकी पत्नी घर पे नहीं थी, आठ बजे कहीं और से आई थी और उसके बारे में उसको पिता ने बताया, पीडब्ल्यूटी बताया। ये सुना सुनाया साक्ष्य आप लोग सभी लोग जान रहे हैं कि एडमिसिबल नहीं होता है। उपरोक्त परिस्थिति में पीडब्ल्यू बिमला तिवारी का साक्ष्य डॉक्टर रामनाथ तिवारी के फोन पर धमकी देने के संबंध में सुनी सुनाई साक्ष्य की श्रेणी में आता है, जो ग्राह्य नहीं है। सही है ये तर्क। बचाव पक्ष के तर्क ने दिया कि तिवारी को फोन डॉक्टर रामनाथ तिवारी को गोली मार देने की, दहेज उत्पीड़न के फंसाने बर्बाद करने की धमकी दी गई। उक्त साक्षी द्वारा अपने साक्ष्य में यह भी कथन किया गया कि उपरोक्त धमकी के पश्चात रात को 11 बजे टीन शेड में गए, सारे परिवार को बर्बाद करे। उपरोक्त के द्वारा कौन था? देखिए, उपरोक्त बातें जो उसके द्वारा सुनी गई थी, दूसरी तरफ से कौन कह रहा था यह वह यह नहीं बता सकता, क्योंकि वह सुदामा पांडे, भुवनेश्वर तिवारी से देखिए आवाज़ को नहीं पहचानता। ये ससुर है, यानी जो वादनी है उसके पिता कह रहे हैं कि भाई उधर से फोन पे मृतक को जो धमकी दी गई वो आवाज़ मैं नहीं पहचान सकता। क्रॉस एग्जामिनेशन में एक मिस्टेक हुआ है इनसे, ये सब पहचानते थे, रिश्तेदार सब जानते थे, लेकिन क्रॉस एग्जामिनेशन ऐसा हुआ था डिफेंस के द्वारा जिसमें ये ध्यान से इनके हटा और ये नहीं कहलवा लिया गया था, उसी को यहाँ पे कोट किया है वो। बहरहाल हम लोग देखेंगे कि न्यायाधीश ने क्या लेकर के चले हैं न्यायाधीश महोदय। ऐसे ही ये सब तर्क दी गई हैं, इन सभी को एक करके एक पढ़ने लायक है। और इसका एफआईआर मूल लेकर के जो सुसाइड नोट था उसको पढ़ने लायक है, उससे और इसको पढ़ने पे जजमेंट पे बहुत क्लियर होगा। हालांकि वो तो मिल नहीं पाएगा, यही मिलेगा। अब निष्कर्ष देखिए, सब दोनों सुनने के बाद निष्कर्ष क्या न्यायाधीश निकाले हैं।
अभियुक्त के विरुद्ध लगाए गए आरोप के संबंध में अभियोजन साक्ष्य का विश्लेषण करने से यह देखना आवश्यक है कि वादी द्वारा प्रथम सूचना रिपोर्ट से समय से लिखाई गई है। नहीं, एक महीना डिले है। डिले का कारण वही था कि भाई उसे जब सुसाइड नोट मिला तो वो लिखवाई, सुसाइड नोट नहीं मिलता तो वो नहीं लिखवाती, उसे लगा कि उन्होंने सिंपल सुसाइड किया था। लेकिन ये कोई धारदार जवाब था नहीं प्रोसिक्यूशन का। फिर आइए पी डब्ल्यू टू हैं, इनके बयानों को कोर्ट जो ऊपर हम लोग पढ़ लिए वही है। अब ये देखिए, अब यह देखना है कि क्या मृतक डॉक्टर तिवारी की अभियुक्त में दुष्प्रेरणा। अब यहाँ से ये मैं पढ़ रहा हूँ, परंतु इसके विपरीत परि प्रति परीक्षा में यह भी कथन किया गया है कि पुलिस को दिया गया प्रार्थना पर सुसाइड नोट के आधार पर नहीं दिया गया था। एक और मिस्टेक हो रहा है प्रोसिक्यूशन से। एक तो इन्होंने कहा कि जो डिले हुआ एफआईआर लिखवाने में वो इसलिए हुआ कि यदि सुसाइड नोट नहीं मिलता तो मैं एफआईआर नहीं कराती। और दूसरी तरफ प्रति परीक्षा में क्या इन्होंने कहा है क्रॉस एग्जामिनेशन में, इसीलिए क्रॉस एग्जामिनेशन को बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। तो इसमें ये पढ़िए जो कलरफुल दिख रहा है आपको, परंतु इसके विपरीत प्रति परीक्षा में यह भी कथन किया गया कि पुलिस को दिया गया प्रार्थना पत्र सुसाइड नोट के आधार पर नहीं दिया गया है। इसका मतलब दो कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा है। एक कहा जा रहा है कि प्रार्थना पत्र सुसाइड नोट से पहले दिया गया, दूसरा कहा जा रहा है कि अगर सुसाइड नोट नहीं मिलता तो हम प्रार्थना पत्र नहीं देते। दोनों में विरोधाभास आ रहा है। इस लेकुना को डिफेंस ने भी लिया और विद्वान न्यायाधीश ने भी कंसीडर किया है। तब देखिए, साक्षीगण प्रथम सूचना रिपोर्ट विलंब से पंजीकृत कराए जाने की कोई भी समुचित स्पष्टीकरण देने में असफल रहे हैं। इसका अपील होना चाहिए, इसी ग्राउंड पे अपील बनेगा इसका। अतः प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कराने में हुए विलंब अभियोजन कथन को संदिग्ध बना देता है। एक मिस्टेक पूरे कथन को संदिग्ध बना दिया। कहाँ से? क्रॉस एग्जामिनेशन में। इसीलिए भाई जिस तरह से आप डॉक्टर रखते हैं उच्च कोटि के डॉक्टरों को, उसी तरह से उच्च कोटि के अधिवक्ता भी आपको रखना पड़ता है। आप हल्के में लेते हैं, हल्के कोटि के अधिवक्ता रखेंगे तो इस तरह की लेकुना आ ही जाएगा। हालांकि यह स्टेट का मामला था, प्रोसिक्यूशन का स्टेट डिपार्टमेंट था, फिर भी वादनी मुकदमा को एक अपना पर्सनल काउंसिल जरूर रखना चाहिए था असिस्ट करने के लिए, क्योंकि ईच एंड एवरीथिंग प्रोसिक्यूशन का जो सरकारी अधिवक्ता है वो नहीं बता पाएंगे। काफ़ी वर्डन है उन पे, काफ़ी ऑफिशियल वर्क तो इतना है कि लीगल छोड़ ही दीजिए आप। वो क्या उनको समझाते कि क्रॉस में क्या बताना है नहीं बताना है। ये सब बातें आपका आपका निजी कंसल्टेंट कर सकता था। नए जो पढ़ के आए हुए स्टूडेंट हैं, काफ़ी अच्छे स्टूडेंट हैं, वो आपको ऐसा असिस्ट कर सकते थे कि आपको कैसे करना है। प्रैक्टिसिंग लॉयर जिनको थोड़ा बहुत भी अनुभव है, चीफ क्रॉस का, केसों का, और इस तरह के जजमेंट आप पढ़ेंगे, दस बारह तो मैं खुद ही बनाने वाला हूँ। अभी इसके बाद एक आया है जिसमें दस साल का कन्विक्शन हुआ है, वो बताऊंगा। इसके बाद एक फैसला होने वाला है, वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, वो बताऊंगा, उसको ज़रूर आप लोग सुने। तो इस आधार पे देखिए कितना एफआईआर को ही संदिग्ध बना दिया यहाँ पे। अब क्या देखना है कि 306 जो है आत्महत्या के लिए दुष्प्रेरण, उसके लिए सेक्शन 107 के इंग्रेडिएंट का फुलफिल होना जरूरी है। तो वो ऊपर ही हम लोग देख चुके हैं डिस्कशन में कि दो जो गवाह हैं वो उस इंग्रेडिएंट को पूरा नहीं कर रहे हैं। तो इसी बात पे आइए इसको भी हम लोग देख लेते हैं। हमेशा पीटी में ये पूछा जाता है कि सेक्शन 306 को फुलफिल करने के लिए किस धारा के इंग्रेडिएंट आवश्यक तत्वों की आवश्यकता होती है, तो 107 याद रखिएगा आप। आत्महत्या के, आत्महत्या का दुष्प्रेरण कारावास से दंडित हो सकेगी। देखिए किसी बात की दुष्प्रेरण हो, वो व्यक्ति किसी बात को किए जाने का दुष्प्रेरित कारित करता हो। तीन है, उस बात को करने के लिए किसी व्यक्ति को उस्काता है, उस बात को करने के लिए किसी षड्यंत्र में शामिल होता है। दूसरा, उस बात के किए बगैर किसी कार्य या अवैध लोभ द्वारा साहस है सहायता करता है। तीन बातें होंगी तभी होगा। तो अब देखिए 42 नंबर पे विद्वान न्यायाधीश क्या निकाल रहे हैं इन्फ्रेंस। अभियोजन के कथन के अनुसार सर्दी से मैं बहुत परेशान हूँ, इसलिए बोलने में थोड़ी तकलीफ हो रही है। तो फिर ऐसे रिलेटेड इश्यूज को आप उम्मीद है नज़रअंदाज करेंगे। स्वस्थ अभी नहीं हूँ मैं। अभियोजन के अनुसार अभियुक्तगण द्वारा डॉक्टर रामनाथ तिवारी एवं उनके परिवार के विरुद्ध दहेज उत्पीड़न का कराया गया। अन्य मुकदमे भी थे। ये अभी उसी का चल रहा है, ऊपर जो आया है तथ्य उन्हीं के हिसाब से चल रहा है। फ़ोन कॉल पे आता हूँ जहाँ मेन है। अभियोजन के अनुसार यहाँ से देखिए, उक्त फ़ोन कॉल के पश्चात मृतक तिवारी ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। तो भाई देखिए, एक फ़ोन कॉल आया जिस पे मृत्यु हो जा रही है, तो उसके दो गवाह हैं। एक कह रही है कि हमारे पिताजी बताए कि किसी ने फ़ोन करके इन इन व्यक्तियों ने धमकी दिया, इसलिए हमारे पति ने सुसाइड किया। उनका साक्ष्य सुना सुनाया साक्ष्य हो गया, वो खंडित हो गई। पी डब्ल्यू टू जो व्यक्ति अपनी लड़की को बताया था कि हमारे दामाद इस कारण से मरे, वो व्यक्ति क्रॉस एग्जामिनेशन में कहा कि हम दोनों का आवाज़ को नहीं पहचानते हैं, वो खुद ही खंडित हो गया। दोनों यहाँ से खंडित हो जा रहे हैं, तो 107 के इंग्रेडिएंट कैसे फुलफिल होगा? कुछ तो दुष्प्रेरण होना चाहिए। यदि वो क्रॉस में ही कह देते आवाज़ पहचानता था, आवाज़ इन इन व्यक्तियों की थी और उसको पुख्ता बना दिया गया होता सीडीआर लेकर के, कॉल डिटेल लेकर के कि किसका फ़ोन था, वो नंबर किसका था, किस नाम से था, तो ये निस्संदेह कन्विक्शन में बदल जाता। इसी तरह से बिमला तिवारी पी डब्ल्यू वन का वही बयान है जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। पी डब्ल्यू टू जो हैं उन्होंने ये कह दिया, गोली मार दी उन्नीस श्याम बिहारी भुवनेश्वर पांडे की पत्नी शांति। उक्त साक्षी द्वारा प्रति परीक्षा में, देखिए यहीं से, उक्त साक्षी द्वारा प्रति परीक्षा में कथन किया गया कि है कि मोबाइल पर रामनाथ तिवारी से हुए वार्तालाप को मैंने कुछ सुना कुछ नहीं सुना। कुछ सुना कुछ नहीं सुना से नहीं काम चलता है भाई, आप सच्चाई नहीं यहाँ बताने आए हैं। कन्विक्शन के लिए क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में पूरा सुना, इन इन व्यक्तियों की आवाज़ थी, मैंने सुना, इस आधार पे चलता है कन्विक्शन। बर्बाद कर दूंगा। तो अब आइए इस पे कंक्लूजन क्या निकला है। सुनी सुनाई साक्ष्य की श्रेणी में आता है। फ़ोन करने वाले व्यक्ति अभियुक्तगण थे, यह देखा जाना आवश्यक है होगा कि क्या अभियोजन द्वारा दिए गए अन्य साक्ष्य से साबित होता है कि अभियुक्तगण द्वारा मृतक फ़ोन किया गया। वही बात आ गई, भाई उसने फ़ोन किया, ये कह रहा है कि कुछ सुना कुछ नहीं सुना, और उनको बताया है इन्होंने, दोनों लोग खंडित हो रहे हैं, तो भी एक ढूंढा जा रहा है, तलाश किया जा रहा है। यहाँ से देखिए, यह देखना जाना आवश्यक होगा कि क्या अभियोजन द्वारा दिए गए साक्ष्य अन्य साक्ष्य से साबित होता है कि अभियुक्त गण द्वारा मृतक को मोबाइल फ़ोन पर दिया गया। यानी यहाँ पे ये और ढूंढा जा रहा है कि भाई फ़ोन कॉल का डिटेल ही आ गया होता, उस समय पता नहीं 2011 में फ़ोनों में रिकॉर्डिंग होता था कि नहीं, वही होता। लेकिन अभियोजक सैंतालीस नंबर पे आइए, अभियोजन द्वारा मृतक तिवारी और अभियुक्त के कॉल डिटेल को साबित नहीं किया गया। देखिए आ गया बात ना, कॉल डिटेल को साबित नहीं किया गया है। अभियोजन द्वारा अभियुक्त और मृतक के कॉल डिटेल को साबित किया जाता तो उससे यह स्पष्ट हो जाता था कि अभियुक्त की मृत्यु फोन उसकी धमकी, यदि यही साबित हो गया होता दोस्तों तो उनको कन्विक्शन हो जाता है। यदि उस जो पी डब्ल्यू टू था वो ये कहा होता कि हाँ स्पष्ट मैंने सुना है, हाँ और ना में जो रख दिया, उससे यह भी पूछा गया था क्रॉस एग्जामिनेशन में, क्या मिस्टर तिवारी उस दिन स्पीकर पे फ़ोन करके बात कर रहे थे, तो उन्होंने ये तो बात कह दिया कि हाँ। ये पूछा गया कि क्या फिर वो हमेशा स्पीकर पे फ़ोन करके बात किया करते थे, उसमें वो व्यक्ति कह दिया मुझे नहीं मालूम है। तो ये अकस्मात था, क्या स्पीकर में इतनी आवाज़ थी? क्रॉस एग्जामिनेशन का वर्जन मैं बता रहा हूँ आपको।
कि आप जितनी दूरी पे बैठे थे सुन सकते थे? तो उन्होंने कहा कि कुछ सुन सकता था, कुछ नहीं सुन सकता था। इसीलिए क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में बियॉन्ड रीजनेबल डाउट प्रूफ करना है। आप कुछ सुनेंगे और कुछ नहीं सुनेंगे, इस आधार पे किसी को कन्विक्ट नहीं कर दिया जाएगा, उसका तो पूरा बेनिफिट ले लिया। इसीलिए मैं बार बार कह रहा हूँ, सारे अधिवक्ता पढ़ें, समझें और स्ट्रांग अपने गवाहों को बनाकर लाएं ताकि सजा हो सके, अन्यथा इस तरह से मुकदमे छूटते ही रहेंगे। अब 48 नंबर को हम लोग देखते हुए जल्दी से ख़त्म करते हैं। अभियोजन के अनुसार मृतक डॉक्टर रामनाथ तिवारी ने आत्महत्या करने लिखा था। अब देखिए, ये तो ख़त्म हो गया सारा एविडेंस कि उसे मृत्यु का आत्महत्या करने के लिए उस व्यक्ति को उत्प्रेरणा मिली थी कि नहीं, तो सारे एविडेंस खत्म। अब आ जा रहा है सुसाइड नोट पे। सुसाइड नोट कैसे प्रूफ होगा, तो सुसाइड नोट को भी हम लोग देख लेते हैं। उक्त कथित सुसाइड नोट को पी डब्ल्यू वन बिमला तिवारी द्वारा साबित किया गया। सुसाइड नोट की विश्वसनीयता को न्यायालय द्वारा देखा जाना शेष है। अब यही देखिए, न्यायालय तो ढूंढ रहा है कि कुछ तो लाओ भाई कि मैं सजा दूं, ऐसे कैसे सजा दे दूं, प्रोसिक्यूशन कुछ लाओ मेरे पास। तो प्रोसिक्यूशन सब जगह सफल हो रहा है, देखा जाना शेष है। परंतु यह उल्लेखनीय है कि उपरोक्त सुसाइड नोट में भी दिनांक पंद्रह दो को अभियुक्तगण द्वारा फोन करने की झूठी मुकदमे की धमकी का कोई उल्लेख नहीं है। अब भाई देखिए, इसी को अवलंबन ले लिया गया सुसाइड नोट में कि यदि उसे फ़ोन कॉल पे धमकी दी गई थी तो सुसाइड नोट में ज़रूर लिखता। और सुसाइड नोट ये इतना बड़ा है और इतना व्यवस्थित है, तीन पेज का है, लीगल पेज पे लगता है कि है, इतना बड़ा सुसाइड नोट है, उसमें ईच एंड एवरीथिंग लिखा गया है, बचपन का मित्रता लिखा गया है, बिछड़ाव लिखा गया है, पत्नी बच्चों का लड़ाई लिखा गया है, तो फ़ोन कॉल के बारे में क्यों नहीं लिखा गया है? और हर जगह पे सिग्नेचर भी है मरने वाले व्यक्ति का। इससे ये और संदिग्ध हो गया, तो ये तो और पुख्ता कर दिया कि उन्हें धमकी नहीं दी गई थी, इस बात की तरफ इंडिकेशन दे दिया। तो देखिए, परंतु यह उल्लेखनीय है कि उपरोक्त सुसाइड नोट में भी दिनांक कुछ उल्लेख नहीं मिला। उपरोक्त विवेचना से स्पष्ट होती है कि अभियोजन के कथन के अनुसार अभियुक्त गण द्वारा मृतक राम फोन पर उन्हें वह अपन धमकी देकर जान से मारने की धमकी दी गई। उक्त को साबित करने के लिए अभियोजन बिमला तिवारी तो को साक्षी के रूप में परीक्षित कराया। बिमला तिवारी द्वारा फोन का उपरोक्त वार्तालाप के समय घटना स्थल पर होने से इनकार किया गया। पी डब्ल्यू टू के अनुसार फोन की वार्तालाप सुनी गई, परंतु उसे यह नहीं पता था कि दूसरी तरफ कौन बोल रहा है और इसके बारे में उसे मृतक द्वारा बताया गया था।
उपरोक्त स्थिति में पी डब्ल्यू टू का साक्ष्य फोन करने वाले व्यक्ति की पहचान के संबंध में सुनी सुनाई साक्ष्य की श्रेणी में आता है। अभियोजन द्वारा उक्त फोन कॉल को साबित करने के लिए अभियुक्तगण व मृतक के कॉल डिटेल को न्यायालय में साबित नहीं किया गया है। देखिए, ये थोड़ा संदेहास्पद है इतना पार्ट। अगर पी डब्ल्यू टू का ये आ रहा है कि मृतक ने बताया था, तब तो एडमिसिबल हो जाएगा भाई, डायरेक्ट है। सुना सुनाया कहाँ, वो जो मृतक है लास्ट वो उसने बताया और उससे बिमला पे जा रहा है। ये दो अलग अलग परिस्थितियां हैं। एविडेंस एक्ट में आप पढ़ेंगे कि मृतक ने स्वयं बताया कि ऐसा हुआ और उसको वो बता रहा है, और ये तीसरे में है बिमला। इसको आप विस्तार से पढ़ करके बुक से ढूंढें, नोट करें, तब और क्लियर हो पाएगा। साबित के अतिरिक्त अभियोजन द्वारा किए गए सुसाइड नोट फोन की वार्ता का कोई उल्लेख नहीं है, अतः अभियोजन युक्ति युक्त संदेह से परे साबित करने में असफल रहा है। तो ये देखिए, यही बात आ गई जो ऊपर मैं बताया था आपको। इस तरह से मित्रों, ये सुसाइड नोट में इन्होंने ए सी जी एम फाइव को भी बना दिया था मुलजिम। कई लेकुना इसमें थी, पहले से ही सिस्टमेटिक नहीं थी, advocate की कोई कंसल्टेंसी नहीं थी, इसलिए इस मुकदमे में <coughs> एक्यूजडों का छूटना कोई आश्चर्यचकित करने वाला नहीं था। इसके बावजूद यदि कोई अच्छा advocate कंसल्ट किया होता तो इसमें कन्विक्शन संभव था, लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं है कि जो डिफेंस काउंसिल थे उन्होंने बहुत ही मेहनत किया था और उन्होंने मेहनत करके अपने क्लाइंटों को बचा लिया। ये निसंदेह एक अधिवक्ता के ब्रेन की तारीफ की जानी चाहिए। इसी के लिए फीस भी लेते हैं अधिवक्ता। ये कुछ पांच नज़ीरें हैं, बहुत महत्वपूर्ण नज़ीर हैं। ऐसे नज़ीरों को आपको याद रखना चाहिए, इसमें से नोट कर करके कि इनमें क्या बताया गया है। देखिए, एस मोहन बनाम स्टेट 2011 का जो है, इसमें the intention of the legislature and the ratio of the case decided by this court are clear that in order to convict a person under section 30 IPC there has to be a clear mens rea to commit the offence. It also require an active act or direct act which led the deceased to commit the suicide, seeing no option, and this act must have been intended to push the deceased into such a position that he she committed suicide. Phone call से तो वो आ गया था उसमें, लेकिन एविडेंस वैसा स्ट्रांग नहीं आ पाया। सुसाइड नोट में भी फ़ोन कॉल का जिक्र नहीं था जिससे उत्प्रेरित वो हुए। अगर फ़ोन कॉल सुसाइड नोट भी नहीं मैच कराया गया, और इन लोगों ने जो उनका मृत्यु प्रमाण पत्र प्राप्त किया। वो इंश्योरेंस कुछ रहा होगा इंश्योरेंस में देने के लिए, इस वजह से वैसा लिया और इन्हें लगा कि क्या किसी को पता चलेगा, परंतु अधिवक्ता ने ढूंढ निकाला। इन्हीं सब आधारों पे ये मुकदमा छूट गया। और फाइनल मैं आपको जजमेंट दिखा देता हूँ। फाइनल वर्डिक्ट जो डिसीजनल पार्ट है तो उसमें क्या कहा गया, आपको यदि चाहिए तो ये जजमेंट हमें मैसेज करके आप प्राप्त कर सकते हैं। देखिए आदेश क्या होता है। अभियुक्त शांति पांडे, श्याम बिहारी तिवारी, भुवनेश्वर धारा 306 व 506 के अपराध से दोष मुक्त किया जाता है। अभियुक्त गुण जमानत के व्यक्तिगत बंधन पत्र निरस्त किए जाते हैं। प्रतिभूति जो जमानत लेते हैं, जमानतदारों को भी उनके दायित्वों से उन्मोचित कर दिया गया। यही फैसला है, ये तीस सात दो हज़ार चौबीस को फैसला आया था। आप इस तरह से करके अपने मौकिल को बचा सकते हैं। ये बहुत ही डिफेंस काउंसिल के तरफ से बहुत ही बढ़िया जजमेंट है। इस तरह के आदेशों से समझकर आप खुद भी अपनी मुकदमा को लड़कर अपने क्लाइंट को बचा सकते हैं। थोड़ा मैं भी तबीयत ख़राब होने की वजह से असमंजस में था। इस तरह के वीडियो को आप ध्यान देंगे सुनें यदि आप प्रैक्टिसिंग advocate हैं तो, और मेरा उत्साहवर्धन करेंगे तो मैं इस तरह का और वीडियो बनाने के लिए उत्साहित होऊंगा। उम्मीद है कि आप लोग मेरा वीडियो को शेयर करेंगे, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मैं स्वस्थ होके दो और जजमेंट के साथ आपके साथ मिलता हूँ। एक तो 10 साल का कन्विक्शन 304 बी में हुआ है, उसमें भी बहुत ही बढ़िया पॉइंट है, लेकिन उसके अलावा एक फाइल की बहस हो रही है जिसे मैं बहुत ध्यान से वॉच कर रहा हूँ, उसका क्या फैसला आता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। आप सभी लोगों को मैं बताऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।